नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका GS Forum Official में। दो बटे दो मतलब ये भारतीय संविधान की विशेषताओं की दूसरी क्लास है। इससे पहले ये क्लास इसी चैनल पर पड़ी हुई है, उसे आप जरूर देख लें, जिससे कि भारतीय संविधान की विशेषताओं के बारे में आपको पता चल जाए। और 40 क्वेश्चन उसमें डिस्कस किया था और इस क्लास में भी 40 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। टोटल 40 क्वेश्चन की सीरीज है। क्वेश्चन को इस तरीके से रखा जाता है कि हम शुरुआत करते हैं बेसिक से और आपको एडवांस लेवल पर ले जाते हैं। चाहे क्लास ऑनलाइन हो या क्लास ऑफलाइन हो, हम बात करते हैं बेसिक से एडवांस की हमेशा, ताकि आपको समझने में कोई समस्या ना आए। आप पहले से भी कुछ जानते हैं, थोड़ा बहुत पढ़े लिखे हैं इस टॉपिक को, तो निश्चित रूप से अपना धैर्य बनाए रखेंगे लास्ट तक, अपने आप को चेक करेंगे कहीं कोई गलती तो नहीं हो रही है। और यदि आप बिल्कुल फ्रेशर हैं तब भी घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि हम बेसिक से एडवांस की तरफ बात करेंगे। और जो हम आपको पढ़ाते समय सिखाएं समझाएं उसको ध्यान से सुनना है, जरूरत पड़े तो उसको रजिस्टर पर नोट भी कर लेना है। ठीक है, आइए शुरू करते हैं इस सीरीज का पहला क्वेश्चन आपके सामने लेकर के आते हैं। 40 क्वेश्चंस का पहला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा जा रहा है। कह रहा है कि भारतीय लोकतंत्र की जो व्यवस्था है, the system of Indian democracy is, Indian democracy का क्या सिस्टम है? By party and parliamentary nature, कह रहा है कि पार्टी और संसदीय प्रकृति द्वारा चलता है। फिर कहा जा रहा है आपको कि प्रकृति में बहुदलीय और संसदीय है, multi party and parliamentary nature है। फिर कहा जा रहा है कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, और फिर कहा जा रहा है कि नन ऑफ the above, इनमें से कोई नहीं है। तो it's very clear कि हमारे यहाँ मल्टी पार्टी सिस्टम है और पार्लियामेंट्री नेचर है। बहुत सारी पार्टियां हैं, प्रकृति में बहुदलीय है, मतलब बहुत सारे दल हैं और बहुत सारे दलों के साथ हमारी जो व्यवस्था है वो संसदीय व्यवस्था है। उम्मीद करते हैं बात समझ में आ रही होगी। बहुत दल होने का मतलब आप जानते हैं हमारे यहाँ राजनीतिक दल बहुत सारे हैं और सब कुछ हम मिलकर के पार्लियामेंट के साथ चला रहे हैं, पार्लियामेंट्री प्रोसेस है। क्वेश्चन नंबर 42 को देखेंगे ध्यान से। क्वेश्चन नंबर 42 क्या कह रहा है? Which one of the following statement is correct. आपको सही कथन बताना है इसमें से क्या है। आराम से बिल्कुल तसल्ली से कथन को पढ़ेंगे। और यदि आप क्लास बाद में देखते हैं तो आप हमें कमेंट रिव्यू जरूर बताया करिए कि क्वेश्चन 40 पढ़ने के बाद आपको कैसा फील हुआ, अच्छा लगा। और दूसरा, यदि आप लाइव क्लास में होते हैं तो आप as much as possible chat किया करिए। देखिए क्या कहा जा रहा है कि the constitution of India is presidential, the constitution of India is presidential, India is a titular monarchy, India is an aristocracy and India is a parliamentary democracy. बहुत क्लियर है कि हमारा जो देश है वो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को फॉलो करता है, संसदीय लोकतंत्र हमारे यहाँ है। India is a parliamentary democracy. ना तो हमारे यहाँ एरिस्टोक्रेसी है, ना ही मोनार्की है, और ना ही हमारे यहाँ प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। तो इस प्रकार से आंसर हमारा जो हो जाएगा वो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी हो जाएगा। पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का जो मतलब है वो बहुत क्लियर ये होता है कि पार्लियामेंट के अंदर executive is responsible to the legislature, यानी कि जो कार्यपालिका है वो विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है। Council of ministers are collectively responsible for the Lok Sabha, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 43 देखिए, क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है कि constitution of India provides which type of governance system. Constitution of India provides which type of which type of governance system. देखेंगे डेमोक्रेटिक, प्रेसिडेंशियल, पार्लियामेंट्री या फिर सेमी डेमोक्रेटिक। तो बहुत क्लियर है कि हम जिस शासन व्यवस्था की बात करते हैं ये शासन व्यवस्था कैसा है भाई, ये संसदीय शासन व्यवस्था है। और संसदीय शासन व्यवस्था की बात मैं बार बार आपसे करता हूं जिसमें कार्यपालिका विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है। याद रखेंगे आप इस बात को, एग्जीक्यूटिव जो होता है वो लेजिस्लेचर के प्रति अकाउंटेबल होता है। इस पॉइंट को आप बहुत ध्यान से समझ लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है कि भारत में संसदीय शासन प्रणाली है क्योंकि, और वही बात बार बार आपके सामने आ रही है तो दोबारा हम इसको एंटरटेन नहीं करेंगे, हम सीधे सीधे बोलेंगे कि मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। ये आपका संसदीय प्रणाली की व्यवस्था होती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब संसदीय शासन प्रणाली को लेकर के सवाल पूछ रहा है। संसदीय शासन प्रणाली में कहा जा रहा है कि संसदीय शासन प्रणाली के संबंध में कौन सा कथन सही है, सही कथन बताया जा रहा है। बहुत ध्यान से समझना है इसको, बढ़िया सवाल है, करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है, देखिएगा ध्यान से। कह रहा है कि the legislature is responsible to judiciary, the legislature is responsible to judiciary. तो भाई लेजिस्लेचर जुडिशियरी के प्रति रिस्पॉन्सिबल तो नहीं होता है, यानी कि जो विधायिका है वो न्यायपालिका के प्रति उत्तरदायी नहीं है। The legislature is responsible to executive नहीं, इसका ठीक अपोजिट है, executive is responsible to legislature, ये भी गलत हो रहा है। The legislature and executive are independent, ऐसा भी नहीं है। एग्जीक्यूटिव का एक बहुत बड़ा हिस्सा लेजिस्लेचर का हिस्सा होता है, यानी कानून कोई भी बनता है तो मंत्री जो आपके हैं वो भी वोट करते हैं जब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, और प्रेसिडेंशियल एक्सेंट भी चाहिए होता है, मतलब प्रेसिडेंट भी साइन करते हैं। इसका मतलब है कि ये वाला भी गलत हो रहा है। The president is responsible to judiciary, president judiciary के प्रति रिस्पॉन्सिबल भी नहीं है, तो हम आंसर क्या करेंगे, नन ऑफ the above करेंगे। यहां पर ई वाला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 46 देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 46 एक बढ़िया सवाल है और बढ़िया सवालों के साथ देखेंगे कि which of the following is not a feature of Indian polity. Indian polity, Indian polity का मतलब है जो भारतीय राज व्यवस्था है उसका इसमें से कौन सा एक विशेषता नहीं है। A government following the constitution, democratic government, rule of law और ऑथोरिटेरियन गवर्नमेंट का मतलब है सत्तावादी सरकार, जो अथॉरिटी लेकर के चल रही है, अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट की हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा कि एक सत्तावादी सरकार नहीं है, अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट नहीं है, ठीक है ना। बाकी जो आपके विकल्प हैं वो क्लियर हैं कि ऐसी सरकार हमारे पास है। क्वेश्चन नंबर 47 को देखिए, पढ़िए। कह रहा है कि the Indian parliamentary system, the Indian parliamentary system is different from the British parliamentary system in that India has. कह रहा है कि भारत के पास ऐसा क्या है कि हम ब्रिटिश पार्लियामेंट्री सिस्टम से अलग होते हैं, जबकि हम सब लोग जानते हैं कि ब्रिटिश पार्लियामेंट्री सिस्टम से ही हमने इंडियन पार्लियामेंट्री सिस्टम को कॉपी किया हुआ है, यानी उधार लिया हुआ है या बोरो किया हुआ है, ऐसा हम बोलते हैं। तो देखेंगे both a real and nominal executive, both real and nominal executive तो वहां पर भी है, यहां पर भी है। A system of collective responsibility, collective responsibility का मतलब है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, मंत्री परिषद collectively responsible to the Lok Sabha. Bicameral legislature, house of commons, house of lords Britain में, लोकसभा और राज्यसभा इंडिया में, तो यहां पर भी कॉमन है। The system of judicial review, ये हमने कॉपी किया है यूएसए के प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से। आंसर आपका क्या हो जाएगा, डी वाला हो जाएगा। ये हमें ब्रिटेन के पार्लियामेंट्री सिस्टम से अलग बनाता है, ठीक है जी। बढ़िया जवाब दे रहे हैं आप लोग। क्वेश्चन नंबर 48 देखिए, क्वेश्चन नंबर 48 में तीन स्टेटमेंट, चार स्टेटमेंट दिए हैं और चार स्टेटमेंट्स को आपको पढ़ करके सही जवाब फाइंड आउट करना है। मैं पहले हिंदी में दिखाता हूं, फिर इंग्लिश की बात करेंगे। कहा जा रहा है कि भारत में एक राजनीतिक व्यवस्था की प्रमुख विशेषताएं हैं। यह एक लोकतांत्रिक गणराज्य है, इसमें सरकार का संसदीय स्वरूप है, सर्वोच्च शक्ति भारत के लोगों में निहित है और यह एक एकीकृत प्राधिकरण प्रदान करता है। इसी को इंग्लिश में देख लेंगे। कहा जा रहा है आपसे कि it is a democratic republic, it has a parliamentary form of government, the supreme power vest in people of India, it provide a unified authority. जल्दी से बताइए जवाब क्या हो जाएगा। सभी लोग जवाब बताएंगे। जानवी मिश्रा का जवाब डी आ रहा है, बाकी लोग भी जवाब बताएंगे हमें, ठीक है, राइट। तो देखते हैं जवाब। रचना वाजपेयी का बी आ रहा है, भैया जी का डी आ रहा है। देखें यहां पर, हाँ बी मैक्सिमम लोगों का जवाब जो आ रहा है वो बी आ रहा है। बी बता रहे हैं आप लोग। It provide for a unified authority को आप लोग क्या कर रहे हैं, गलत मान रहे हैं, ठीक है। India is a democratic republic में कोई कंफ्यूजन नहीं है, भारतीय प्रियम्बल यही कह रहा है कि India is a democratic republic. इसके बाद देखेंगे India has a parliamentary form of government, ये भी ठीक है। The supreme power vest in the people of India, यहां तक ठीक है। तो एक दो तीन ठीक है, यूनिफाइड अथॉरिटी की बात यहां पर नहीं है, तो आंसर आपका जो होगा वो बी वाला सबसे अप्रोप्रिएट आंसर निकल करके आता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। आइए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर 49 देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 49 क्या कह रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर 49 देखिए, a parliamentary system of government is one in which, सरकार की संसदीय, ये क्वेश्चन किसी का भी गलत नहीं होगा भाई, प्रिया जी हैं, सौम्या जी हैं, आयुष हैं, सिमरन हैं और रचना वाजपेयी हैं, सभी लोगों का जवाब ठीक आ रहा है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 49 में क्या कहा जा रहा है। कहा जा रहा है कि एक संसदीय प्रणाली वह है जिसमें संसद में सभी राजनीतिक दलों का सरकार में प्रतिनिधित्व है। इसके बाद कहा जा रहा है सरकार संसद के प्रति उत्तरदायी है और इसके द्वारा उसे हटाया जा सकता है। सरकार लोगों द्वारा चुनी जाती है और उनके, उन्हें द्वारा हटाया जा सकता है। और फिर कह रहा है कि सरकार को संसद द्वारा चुना जाता है लेकिन एक निश्चित कार्यकाल पूरा करने से पहले इसे हटाया नहीं जा सकता है। ऐसा नहीं है। आप पहले तो ये समझिएगा, पहले तो ये समझिएगा कि जो सरकार शब्द प्रयोग हो रहा है वो सरकार शब्द प्रयोग हो रहा है council of ministers including prime minister के लिए, ठीक है। तो प्राइम मिनिस्टर को हटाया जा सकता है, प्रधानमंत्री तब तक अपने पद पर बने हुए हैं या मंत्री भी तब तक अपने पद पर बने हुए हैं जब तक कि उनको लोकसभा के अंदर विश्वास प्राप्त है, कॉन्फिडेंस उनके पास है। जैसे ही कॉन्फिडेंस लूज होगा मंत्री परिषद हट सकती है, प्रधानमंत्री को इस्तीफा देना पड़ सकता है, जिसे आप कहते हैं कई बार नो कॉन्फिडेंस मोशन भी पास करके। इसका मतलब क्लियर है कि यहां पर the government is responsible to the parliament and can be removed by it, यानी कि पार्लियामेंट चाहे, संसद चाहे तो सरकार को रिमूव कर सकती है, और सरकार को बनाया भी किसने है, संसद ने है, ठीक है ना। तो यहां पर बी वाला आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 50 देखेंगे ध्यान से। In parliamentary system of government, Bharat की संसदीय प्रणाली में कह रहे हैं क्या है, जुडिशियरी कंट्रोल एग्जीक्यूटिव, न्यायपालिका कार्यपालिका को नियंत्रित करती है, जैसे सुप्रीम कोर्ट मोदी जी को नियंत्रित कर रहा हो, ऐसा है क्या? ऐसा नहीं होता है। एग्जीक्यूटिव कंट्रोल जुडिशियरी, कार्यपालिका न्यायपालिका को नियंत्रित करती है, ऐसा भी नहीं होता है। एग्जीक्यूटिव कंट्रोल लेजिस्लेचर, यानी कि जो मंत्री हैं वो लोकसभा को कंट्रोल कर रहे हैं, नहीं, लोकसभा मंत्रियों को कंट्रोल कर रही है। इसका मतलब है कि मंत्री परिषद उत्तरदायी है किसके प्रति, लोकसभा के प्रति। तो legislature control executive, this is the correct answer. और यही पार्लियामेंट्री सिस्टम है। आप मेरी बात समझ रहे होंगे कि पार्लियामेंट्री सिस्टम की डेफिनेशन पर आपसे बार-बार सवाल पूछे जा रहे हैं। हमने सारे पॉइंट्स आपको समझा दिए हैं कि लेजिस्लेचर मतलब जो सांसद हैं, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, वो कंट्रोल कर रहे हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को। उनसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि आप बताइए कि आपके मंत्रालय ने काम यदि गलत किया है तो क्यों किया है। इसका मतलब है कि लेजिस्लेचर कंट्रोल कर रहा है एग्जीक्यूटिव को। क्वेश्चन नंबर 51 क्या कह रहा है, in the context of India which of the following principles is oblique are implied institutionally in the parliamentary government, right. देखेंगे, member of the cabinet are the members of parliament. Member of the cabinet, जो कैबिनेट है हर सरकार में प्रधानमंत्री के पास एक अपना कैबिनेट है। कह रहा है कि वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, बिल्कुल ठीक है। शुरुआत में यदि कोई मंत्री मेंबर नहीं है तो छह महीने के अंदर उसे मेंबरशिप लेनी ही पड़ेगी। Ministers hold the office till they enjoy confidence in the parliament. अभी अभी बताया हमने कि पार्लियामेंट में वो तब तक ही अपने मिनिस्ट्रियल स्टेटस को एंजॉय कर सकते हैं जब तक कि उनके पास कॉन्फिडेंस है। कॉन्फिडेंस नहीं होगा तो नहीं कर पाएंगे। The cabinet is headed by the head of the state. India में जो हेड ऑफ the state होता है वो होता है प्रेसिडेंट, और प्रेसिडेंट कैबिनेट को हेड नहीं करता है, इस वजह से यहां पर यह गलत है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, one and two, one and two. यदि करेक्ट स्टेटमेंट की हम बात करते हैं तो one and two are the correct answer, right. Question number 52 देखिए क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर 52 को पहले हिंदी में देखेंगे फिर इंग्लिश में बात करेंगे। निम्नलिखित कथनों में से उस कथन को चुने जो सरकार के कैबिनेट स्वरूप के अंतर्निहित सिद्धांतों को सामने लाता है। सरकार का अंतर्निहित सिद्धांत कैबिनेट के स्वरूप को जो सामने लाता है वो आपको बताना है। सबसे पहला कहा जा रहा है कि सरकार के खिलाफ आलोचना को कम करने की व्यवस्था जिसकी जिम्मेदारी जटिल है और सभी की संतुष्टि के लिए उन्हें पूरा करना कठिन है। फिर कह रहा है कि सरकार की गतिविधियों को तेज करने के लिए एक तंत्र है जिसकी जिम्मेदारी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। लोगों के प्रति सरकार की सामूहिक जिम्मेदारी सुनिश्चित करके लिए, करने के लिए संसदीय लोकतंत्र का एक तंत्र है। बहुत बढ़िया, this is the correct answer, है ना। क्या है? A mechanism of parliamentary democracy for ensure collective responsibility for the government to the people, right. ये आपका सी वाला बढ़िया आंसर है। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ आ रहा होगा। आगे थोड़ा सा क्लास को आप लोग एक बार शेयर कर दीजिए और क्वेश्चन नंबर 53 को देखिए। क्वेश्चन नंबर 53 में क्या पूछा जा रहा है साथियों? क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि which of the following statement is oblique are correct in respect of parliamentary form of government in India. Parliamentary form of government in India कह रहा है कि this system is founded on the notion of collaboration and coordination between legislature and executive. बहुत बढ़िया। This system is founded on the notion, on the notion of collaboration and coordination between legislature and executive. India borrowed parliamentary form of government from Britain. फिर कह रहा है कि this type of government can also be formed without political party. Without political party ऐसी गवर्नमेंट नहीं बन सकती है। विदाउट पॉलिटिकल पार्टी ऐसी गवर्नमेंट नहीं बनेगी। हमने कहा कि हम लोग multi party parliamentary system government की बात करते हैं। और फिर चौथा स्टेटमेंट कह रहा है कि in this form of government head of the state is prime minister. बार बार मैं कह रहा हूं कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो हेड ऑफ the government है, सरकार का प्रमुख है, राज्य का प्रमुख तो राष्ट्रपति है। हेड ऑफ the state कौन है? राष्ट्रपति है। तो यहां पर ऑप्शन नंबर 3 और ऑप्शन नंबर 4 गलत हो रहे हैं। यहां पर आंसर आपका जो निकल करके आएगा वो 1 एंड 2 यानी कि डी वाला आएगा। प्रिया सिंह का और जानवी मिश्रा का, युवराज सिंह का जवाब सबका डी, जो जिन लोगों ने जवाब डी दिया है बिल्कुल करेक्ट जवाब है, राइट। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 54 क्या कह रहा है भाई?
क्वेश्चन नंबर 54 बहुत ही बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि given below are two statements, one is labelled as assertion and other is reason. Assertion कह रहा है कि India is a democratic country, Bharat एक लोकतांत्रिक देश है। और कारण कह रहा है कि India has constitution of its own, Bharat के पास अपना संविधान है। तो अब आप बताएंगे मुझे कि क्या दोनों सही है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, या फिर दोनों सही है लेकिन एक्सप्लेनेशन करेक्ट नहीं है, या फिर एक सही और एक गलत है और एक गलत एक सही है। तो आंसर क्या निकल के आ रहा है कि सर यस, इंडिया जो है वो डेमोक्रेटिक कंट्री तो है लेकिन इसका अपना कॉन्स्टिट्यूशन है, इसलिए ऐसा नहीं है। तो आंसर यहां पर निकल करके आएगा कि सर बी वाला जो है एब्सोल्युटली राइट जवाब है, बी वाला। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब आप लोगों के आंसर से तो मुझे ये भी लग रहा है कि आप लोग सही जवाब की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, और खास बात यह कि यूनिफॉर्म आंसर जब आते हैं तो ऐसा लगता है कि definitely you all are doing well. Class को शेयर करते रहेंगे, आगे बढ़ाते रहेंगे और पढ़ते रहेंगे। देखिए, the democracy of India is based on the fact that, कह रहा है कि इंडिया की जो डेमोक्रेसी है वो इनमें से किस पर आधारित है। संविधान लिखा गया है, मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं, जनता को सरकार चुनने और बदलने का अधिकार है, और राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत यहां प्रदान किए गए हैं। क्या पूछ रहा है कि डेमोक्रेसी किस पर है। तो डेमोक्रेसी की बात जब करी जा रही है तो जनता को सरकार चुनने और बदलने का अधिकार है। Public enjoy the right to choose and change the government. How? मैंने आपको बताया कि पार्लियामेंट के अंदर जो सरकार है वो लोकसभा के प्रति जवाबदेह है। लोकसभा चाहे तो नो कॉन्फिडेंस मोशन पास करके सरकार को बदल सकती है, इसलिए जनता के पास ताकत है। ठीक है, <clears throat> क्वेश्चन नंबर 56 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 56 में क्या कहा जा रहा है कि given below, given below are two statements, one is labelled as assertion and other is reason. Assertion कह रहा है कि political parties are life blood of democracy, political parties are life blood of democracy, exactly correct है। Normally people blame political parties for bad governance, exactly यदि हमारे शरीर में कोई समस्या होती है तो हम कहते हैं कि ब्लड में कोई प्रॉब्लम आ गई है, ब्लड टेस्ट आप कराने जाते हैं। इसका मतलब है कि यहां पर स्टेटमेंट सही है और इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी इसका रीजन है, तो ए वाला सही हो जाएगा। ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 57 देखिएगा कि given below are two statements, one is labelled as assertion and other is reason. क्या है स्टेटमेंट कह रहा है, कथन कह रहा है कि women, Dalit, poor and minority groups are the biggest stakeholders of democracy in India. Exactly यही है। आज भी देख लीजिए, आज, आज के डेट में आपके प्रधानमंत्री जी क्या कह रहे हैं कि भारत में सिर्फ चार जातियां हैं, उसमें से वो कह रहे हैं कि एक जाति जो है वो वुमेन है, है ना, और दलित और पुअर को इंक्लूड कर दें तो ये पुअर ही मान रहे हैं, तो एक जाति दूसरी पुअर है। इसका मतलब है कि ये बड़े स्टेक होल्डर्स हैं डेमोक्रेसी के अंदर, इनको हमें एनी how main stream में लेकर के आना है। और कारण कह रहा है कि democracy in India has emerged as the carrier for the desire of self respect. Exactly महिलाओं को सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं मिल रहा था, दलितों को नहीं मिल रहा था, इसी वजह से इनको हम मेन स्टेक होल्डर्स मान रहे थे। यहां पर आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। ठीक है ना।
क्वेश्चन नंबर 58 में ध्यान से पढ़ेंगे कि who had proposed party less democracy. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, क्वेश्चन को भी मोस्ट इंपॉर्टेंट आप मार्क करेंगे। पार्टी लेस डेमोक्रेसी की बात कौन करता है, तो ये बात करते हैं जयप्रकाश नारायण, जेपी नारायण बात करते हैं साथियों, याद रहे इस बात को आप लोगों को। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 59 में दो कथन फिर से दिए गए हैं कि the nature of India political system embodies the element of continuity and change. Exactly हम कंटिन्यूटी और चेंज की बात करते हैं और इसका रीजन कह रहा है कि क्योंकि the Indian political system contains the element of the following political such as modern style, traditional style and saint style. तो इसका कारण भी इसकी सही व्याख्या करता है। यहाँ पर भी आंसर आपका ए हो जाएगा, परेशान नहीं होना है। और हाँ, खास बात यह है कि ये पीडीएफ विथ एनोटेशन आपको उसी व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगा जिस व्हाट्सएप ग्रुप में आपके लिंक जाते हैं। यदि आप में से जो लोग नहीं जुड़े हैं अभी तक, उस व्हाट्सएप ग्रुप से आप जुड़ सकते हैं और देख सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 60 क्या कह रहा है कि given below again two statements हैं और आपको बताना है कि क्या है। तो स्टेटमेंट के सवालों को बहुत ध्यान से पढ़ना है। President of India is elected indirectly, Bharat का राष्ट्रपति अप्रत्यक्ष तरीके से चुना जाता है। Parliamentary system in India has been combined with republicanism, बिल्कुल ठीक है, है ना। पार्लियामेंट्री सिस्टम को हमने रिपब्लिक मॉडल से क्लब किया है, चूंकि हम पार्लियामेंट में डायरेक्ट चुन करके भेजते हैं लोकसभा में, इसीलिए हमने हेड ऑफ the state को इनडायरेक्टली चुनने की बात करी है। तो यहाँ पर भी आपका आंसर जो होगा वो ए वाला हो जाएगा। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। Which of the following is a basic feature of presidential government. ध्यान से समझिएगा, एक राष्ट्रपति प्रणाली की बात कर रहा है, राष्ट्रपति सरकार <clears throat> सरकार प्रणाली की बात कर रहा है। राष्ट्रपति सरकार की एक बुनियादी प्रणाली विशेषता कौन सी है ये पूछ रहा है, ध्यान दीजिएगा, है ना। क्या है, कहा जा रहा है कि कठोर संविधान, कठोर संविधान के बाद कह रहा है कि एकल कार्यकारी, फिर कह रहा है कि विधानमंडल की सर्वोच्चता, और फिर कह रहा है कि राज्य की अवशिष्ट शक्तियां। इसमें ध्यान से समझना है, सभी लोग जवाब देंगे हमें। क्या हो जाएगा यहां पर देखिए, राष्ट्रपति प्रणाली जो होती है सरकार की, उसमें सिंगल एग्जीक्यूटिव की बात करी जाती है, ठीक है ना। बाकी के फीचर्स आपके पार्लियामेंट्री प्रोसेस में भी शामिल हो जाते हैं, लेकिन राष्ट्रपति प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में सिंगल एग्जीक्यूटिव होता है, right. In a presidential government the executive power are vested in, बहुत कॉमन सेंस है, है ना। एग्जीक्यूटिव पावर किसमें वेस्ट करेगा? राष्ट्रपति में, क्योंकि प्रेसिडेंशियल प्रेसिडेंशियल मॉडल ही गवर्नमेंट का है। आगे बढ़ते हैं, question number 63, the main feature of the presidential form of the government. Presidential form of the government का मेन फीचर क्या है ये आपको बताना है। बहुत बढ़िया, चूंकि आप जानते हैं जैसे यूएसए में प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, समझिएगा। The head of the executive is the president, the president appoint his council of minister, the president can not dissolve the legislature. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ, यहां पर तो लेजिस्लेचर को डिसॉल्व किया जा सकता है पार्लियामेंट्री फॉर्म में, लेकिन वहां पर डिसॉल्व नहीं करते हैं। ऑल ऑफ the above यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा डी वाला।
इसके बाद देखिए <clears throat> कहा जा रहा है कि with reference to the sovereignty of India which of the following statement is oblique are correct. India की सॉवरेनिटी के रेफरेंस में कौन सा कथन सही है? बढ़िया सवाल है। India is a member of Commonwealth nation, Bharat Commonwealth nation का मेंबर है, ठीक है। फिर कह रहा है कि sovereignty of India is curtailed, नहीं, सॉवरेनिटी ऑफ इंडिया कर्टेल्ड नहीं हुई, हमारी सॉवरेनिटी कहीं से कमजोर नहीं हुई। तो यहाँ पर स्टेटमेंट जो होगा वो क्या हो जाएगा, ओनली वन हो जाएगा, क्योंकि ये कॉमनवेल्थ के मेंबर होने की वजह से हमारी सॉवरेनिटी खतरे में नहीं है। तो स्टेटमेंट आपका ये गलत हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 65 देखिएगा। A constitutional government is one which places effective restrictions on individual. नहीं, कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट कभी भी होगी तो इंडिविजुअल पर रिस्ट्रिक्शन इंपोज नहीं करेगी। कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का मतलब है कि वो इंडिविजुअल्स के वेलफेयर के लिए काम करेगी, यानी कि पहला स्टेटमेंट कुछ गलत होता हुआ नजर आ रहा है। और places effective restriction on the authority of the state in the interest of individual liberty, तो आंसर यहां पर होगा ओनली टू, राइट। हम्म, अच्छा पहले हिंदी, ठीक है जी, कोई बात नहीं। अच्छा ये बताइए, जो मैं हिंदी इंग्लिश में पढ़ के मैं हिंदी में आपको एक्सप्लेन कर दे रहा हूं बात को, वो बात समझ में आ रही है या कोई टर्मिनोलॉजी की वजह से थोड़ा दिक्कत हो रहा है तो मैं हिंदी ही पहले दिखा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 66, पहले हिंदी देख लीजिएगा। परिभाषा के अनुसार एक संवैधानिक सरकार होती है, कैसी सरकार होती है? विधायिका द्वारा सरकार होती है, लोकप्रिय सरकार होती है, बहुदलीय सरकार होती है, फिर सीमित सरकार होती है। तो जब हम बात करते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट है, तो कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट के अंदर सरकार का जो पावर होता है वो थोड़ा लिमिटेड हो जाता है, लिमिटेड गवर्नमेंट होती है, ठीक है ना। इसीलिए कहा जाता है गवर्नेंस ज्यादा हो और गवर्नमेंट कम हो, गवर्नेंस ज्यादा हो और गवर्नमेंट कम हो, ये आपको ध्यान में रखना होगा। Question number 67, constitutional government means, एक संवैधानिक सरकार का मतलब क्या है? A representative government of a nation with federal structure, a government whose head enjoy nominal power, a government whose head enjoy real power, a government limited by terms by terms of the constitution, ठीक है ना। कॉन्स्टिट्यूशनल का मतलब क्या होगा? तो एक ही पावर बार बार हम लोग कह रहे हैं कि संविधान की शर्तों द्वारा सीमित सरकार की बात करी जाती है। डी वाला यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए, democracy superior virtue lies in the fact that it calls into activity. ये आपको बताना है कि लोकतंत्र का श्रेष्ठ गुण इस तथ्य में निहित है कि यह गतिविधि को बुलावा देता है। कौन सी गतिविधि को? सामान्य पुरुषों और महिलाओं की बुद्धि और चरित्र, कार्यकारी नेतृत्व को मजबूत करने के तरीका नहीं। देखिए कार्यकारी नेतृत्व को मजबूत करने के तरीके की बात नहीं करेंगे। गतिशीलता और दूरदर्शिता वाला एक श्रेष्ठ व्यक्ति, एक श्रेष्ठ व्यक्ति की बात नहीं करेंगे। समर्पित पार्टी कार्यकर्ताओं का एक समूह नहीं डिसाइड करेगा। लोकतंत्र का श्रेष्ठ गुण क्या है? लोकतंत्र का श्रेष्ठ गुण है कि सामान्य पुरुषों और महिलाओं की बुद्धि और चरित्र, है ना, इसको बुलावा देता है, इस गतिविधि को बुलाया, बुलावा देता है। ये आपका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। India is a republic which implies that. Republic का मतलब ही क्या होता है, गणतंत्र का मतलब ही क्या होता है कि जहां पर हेड ऑफ द स्टेट का इलेक्शन होता है। तो head of the state is elected पहला ही आपका ऑप्शन यहाँ पर सही हो रहा है, क्योंकि रिपब्लिक का मतलब, गणतंत्र का मतलब होता है कि head of the state republic में चुना जाता है, डायरेक्टली चुना जाए या इनडायरेक्टली चुना जाए ये मैटर नहीं करता है। क्वेश्चन नंबर 70 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 70 कह रहा है कि what was the exact constitutional status of India on 26 जनवरी 1950, यानी कि जब भारत का देश का संविधान लागू हुआ तो उस समय इन दिए गए विकल्पों में भारत की वास्तविक स्थिति क्या थी? A democratic republic, a sovereign democratic republic, a sovereign secular democratic republic, a sovereign socialist secular democratic republic. तो इन चारों में से आपको विकल्प चुनना और बताना है कि क्या स्थिति थी। तो बहुत क्लियर है कि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक तो था ही, लेकिन उसके साथ साथ सॉवरेन भी था, क्योंकि 1976 में, 1976 में बाद में जोड़ा गया है सेकुलर और सोशलिस्ट टर्म जो जोड़े गए हैं। तो शुरू में जो था वो भारत का संविधान कैसा था, सॉवरेन और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक की बात करता था। आंसर आप सबके सही आ रहे हैं, काफी बढ़िया जवाब है। क्वेश्चन नंबर 71 में थोड़ा ध्यान से पढ़ना है, पहले हिंदी में पढ़ेंगे क्योंकि इंग्लिश में आप लोगों को थोड़ी दिक्कत हो जाती है। पहले हिंदी में पढ़ेंगे फिर इंग्लिश में पढ़ेंगे। देखिए <clears throat> कहा जा रहा है कि भारत के संविधान के तहत निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। पहला कथन कह रहा है कि संविधान सर्वोच्च है, ठीक है, संविधान सर्वोच्च है तो संघ और राज्य सरकारों के बीच शक्तियों का स्पष्ट विभाजन है। फिर कह रहा है कि संविधान में संशोधन के लिए निर्धारित प्रक्रियाओं का पालन करना पड़ेगा। केंद्रीय संसद और राज्य विधानमंडल संप्रभु हैं। केंद्रीय संसद जो है, केंद्रीय संसद जो है वो संप्रभु नहीं है, क्योंकि कई मामलों में संसद के ऊपर अंकुश लगे हुए हैं। तो इसका मतलब है कि यहां पर चौथा वाला आपका गलत हो जा रहा है। फिर क्या कह रहा है कि मौलिक अधिकारों का दायरा निर्धारित करने के लिए संविधान की प्रस्तावना का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। बिल्कुल किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्टतया कहा है कि संविधान की व्याख्या करने में, संविधान को एक्सप्लेन करने में प्रियम्बल का पूरा मदद लिया जा सकता है कहीं पर भी। इसका मतलब है कि 4 और 5 हमारे गलत ऑप्शंस हैं और यहाँ पर इन दोनों को एलिमिनेट करने के बाद सही जवाब पर फाइंड आउट करेंगे तो 1, 2 और 3, these are the correct statement. ठीक है ना, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, देखिएगा Who rejected the principle of administration as myths and proverbs? इसमें कुछ करना नहीं है, आपके रजिस्टर में बस ये लिखा हो आपका काम हो जाएगा कि प्रशासन के सिद्धांतों और मिथकों और कहावतों के रूप में किसने खारिज किया था, तो वहां पर हर्बर्ट साइमन आपको याद रखना है। स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन देकर के कई बार पूछ लेते हैं कि ऐसा किसने कहा था, तो आपको बस ये याद रहेगा तो आपका काम हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है we adopted parliamentary democracy based on British model, but how does our model differ from the model, यानी कि हमारी संसदीय प्रणाली ब्रिटिश संसदीय प्रणाली से किस तरीके से भिन्न होती है पूछ रहा है। इसमें कहा जा रहा है पहला कि जहां तक कानून का संबंध है ब्रिटिश संसद सर्वोच्च या संप्रभु है, लेकिन भारत में संसद की कानून बनाने की शक्ति सीमित है। और फिर कहा जा रहा है कि भारत में संसद के किसी अधिनियम में संशोधन की संवैधानिकता से संबंधित मामलों को सर्वोच्च न्यायालय द्वारा संविधान पीठ को भेजा जाता है। बिल्कुल क्लियर है कि भारत में चूंकि जुडिशियल रिव्यू की व्यवस्था है और उसी पार्ट पर सवाल पूछा जा रहा है कि भारत के भारत की संसद के जो कानून बनाने की शक्ति सीमित कर दी गई है वो जुडिशियल रिव्यू के कारण कर दी गई है, इसका मतलब कि ठीक है, और यहाँ पर जुडिशियल रिव्यू नहीं है ये भी बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा कि एक और दो दोनों, यानी कि मिला जुला करके आपसे वही पूछा जा रहा है, जुडिशियल रिव्यू की बात करी जा रही है, ठीक है ना। जुडिशियल रिव्यू के बेसिस पर ही इंडियन पार्लियामेंट्री सिस्टम जो होता है वो ब्रिटिश पार्लियामेंट्री सिस्टम से डिफर कर जाता है, राइट। क्वेश्चन नंबर 74 देखिएगा, which one of the following is not true in relation to democratic determination. Democratic determination के अंदर इसमें से कौन सा सत्य नहीं है, लोकतांत्रिक संकल्प के संबंध में कौन सा सत्य नहीं है, ऐसा पूछा जा रहा है। कह रहा है कि एक राज्य जिसमें लोग सर्वोच्च हैं, तो we the people of India में हम ही लोग सर्वोच्च हैं, ठीक है ना, नहीं है पूछा गया है। सर्वोच्च शक्ति निर्वाचित मुखिया में निहित होती है, राष्ट्रपति में सर्वोच्च शक्ति निहित है और वो निर्वाचित है भारत में। सर्वोच्च शक्ति एक व्यक्ति केवल में निहित होती है, जिस तरह की एक राजा में नहीं, गलत बात है, ऐसा नहीं है, एक व्यक्ति में नहीं, भारत की जनता में निहित है, ये गलत है, ठीक है ना। Next question number 75, in the context of polity which one of the following would you respect as the most appropriate definition of liberty. कहा जा रहा है कि राजव्यवस्था में इनमें से किसे स्वतंत्रता की सबसे उपयुक्त परिभाषा के रूप में स्वीकार करेंगे। चार विकल्प हैं, राजनीतिक शासकों के अत्याचार के खिलाफ सुरक्षा, संयम का अभाव, जो पसंद हो उसे करने का अवसर, स्वयं को पूर्ण रूप से विकसित करने का अवसर। यही सबको अपॉर्चुनिटी देंगे और सबको एक गरिमामयी जीवन जीने का व्यवस्था देंगे भारत में, तो ऐसे में आप अपने आप को डेवलप करिए फुल्ली, ये एक व्यवस्था होती है। लिबर्टी का रियल सेंस में यही मतलब है, इवन सॉवरेनिटी का भी रियल सेंस में यही मतलब है। जब कभी फ्रांस की क्रांति आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि एक एक व्यक्ति का इंडिविजुअल के रूप में इंडिपेंडेंट फील करना ही मिला जुला करके लिबर्टी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, question number 76, one of the implications of equality in society in the absence of, ठीक है, इन the absence of क्या कह रहा है Privileges, restraints, competition and ideology. राज्य में समानता का एक निहितार्थ इसका अभाव है। किसका अभाव है? विशेषाधिकार का अभाव होता है, ठीक है ना, right. Question number 77, who called Indian federalism as cooperative federalism? बहुत बढ़िया, ये क्वेश्चन भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सहकारी संघवाद की बात करी जा रही है, सहकारी संघवाद के लिए ही नीति आयोग का स्थापना किया गया है। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को हम डेवलप करेंगे। तो जी ऑस्टिन ने, जी ऑस्टिन ने ये स्टेटमेंट दिया था 77 का ए। आफ्टर दैट 78 में देखिए पूछा जा रहा है आपसे कि भारतीय संघवाद में विविधता के बीच एकता को बढ़ावा देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान आवश्यक माना जाता है? तो विविधता के बीच एकता बनी रहे इसके लिए इंटर स्टेट काउंसिल्स और एनडीसी बनाई गई है। वित्त आयोग बनाया गया है कि फाइनेंशियल रीडिस्ट्रीब्यूशन कर सकें रीजनल काउंसिल। एकात्मक न्यायिक प्रणाली इंटीग्रेट करती है विविधता में एकता को, यानी कि ये भी ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? सभी हो जाएगा, all of the above. Second last question है क्लास का, in which of the following decades the parliamentary system in India shifted from centralism to federalism? See very important, 1950 में जब देश में संविधान लागू हुआ और पंडित जवाहरलाल नेहरू को हमने देश की कमान दी, तो बहुत स्पष्ट था कि केंद्र में जो पार्टी थी ऑलमोस्ट वही सारी पार्टियां राज्यों में भी थी। कहने के लिए तो कहने के लिए तो कानून मतलब पावर का डिस्ट्रीब्यूशन था, लेकिन ऐसा लगता था कि सब कुछ सेंटर ही डिसाइड कर रहा है। बट 1980 के आसपास आप देखेंगे, 1980 के आसपास आप देखेंगे जब पहली बार कोलिशन की सरकार बनती है, से 1978 में मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बनते हैं, तो ऐसा लगता है कि रियल सेंस में फेडरलिज्म अब एग्जिस्ट करेगा, राज्यों में सरकारें बदलने लगती हैं अलग अलग पार्टियों की। तो यहाँ पर आंसर आपका 1980 हो जाएगा, ठीक है। और फिर लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का जो बहुत इंपॉर्टेंट है, the constitution has not been modelled into a tight framework of federalism. Federalism के टाइट फ्रेमवर्क में कॉन्स्टिट्यूशन को मॉडल नहीं किया गया है, ऐसा कौन कह रहा है? डीडी बसु कह रहे हैं, के एम मुंशी कह रहे हैं, बी आर अंबेडकर कह रहे हैं और अय्यर कह रहे हैं। आंसर हो जाएगा डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो इस प्रकार से साथियों आपने भारतीय संविधान की विशेषताओं का दो पार्ट में डिस्कशन किया। मैं पूरे भरोसे और उम्मीद के साथ कह सकता हूं कि आपसे कोई भी पूछेगा कि आज से पार्लियामेंट्री सिस्टम क्या है, सॉवरेनिटी क्या है, जुडिशियरी, लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव में किस तरीके की निर्भरता या इंडिपेंडेंस या जवाबदेही है, तो मुझे लगता है कि आप स्पष्टतया जवाब दे पाएंगे। मुझे एक बार फाइनली कमेंट करके भी जरूर बताइएगा, या, या तो आपने वीडियो अभी लाइव कमेंट कर सकते हैं या तो आप बाद में कमेंट करिए कि क्लास से आपको क्या सीखने को मिला। ठीक इसी प्रकार से हमारी पॉलिटी की चैप्टर वाइज सीरीज चलती रहेगी और इसके अलावा डेली एमसीक्यू जो इस बार आ सकते हैं, जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की सीरीज है, उसे भी मैं बहुत जल्दी शुरू कर रहा हूं, लेकिन वो हम आपके लिए एप्लीकेशन पर लाइव शुरू करेंगे। तो इसलिए आप GS forum official application download करके लॉगिन कर लीजिएगा, जिससे कि आप लोगों को मदद मिले, ठीक है। तो दिन में 4 बजे सामान्य दिनों में, सैटरडे और संडे छोड़ करके, और रात को 9 बजे आप हमारे साथ लाइव बने रहें। GS Forum के साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। नमस्कार, थैंक यू।